बस एक जेन ता जड़े ना कोई हाल नहीं सारे कम आपनों करने पर दिन होना खुल देने पर की करिए मैं अपनी प्यारी कर रहा हूं अपना जो साफा यह सबसे मुश्किल काम होता है मेरे लिए इसको मैंनेज करना असलामेकूम एद मुबारिक मैं श्यवेहरजादा वेलकूम तु मैं यूट्यूब चैनल उमीद करतों सब खरिये सोंगे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें सुबह के 6 बच गये हैं और आज बच्चे भी उठ गये हैं यहां से जल्दी-जल्दी क्योंकि सभी को पता है कि आज एद हैं और सभी एक्साइटेड हैं हर कोई नहारा है और किचन में क्या हो रहा है हम जा रहे हैं जी किचन की तरफ किचन में आपी जो हैं वो बना रही हैं थी समया क्यूंकि नमाज एद पढ़ने के लिए जब हम जाते हैं तो उससे पहले मीठा कुछ खाकर जाते हैं उसके लिए यहां पे समया बन रही है माशाला जल्दी करें वैसे भूख भी लगारे हैं हमारे हाँ में एद वाले दिन ए जो कि अब की बार हम नहीं बना सेके एक तो हम बेजी थे काफी ज़्यादा आपको पता ही है एद से पहरे दो चार दिन और इसलिए जो है वो टाइम ही नहीं है अगें एद मुबारक तो आल मैं यूट्यूब फैमली और आज एद अजहा का दिन है बहुत बहुत मुबारक दो को आपको धेरोखुशिया हमारा जो गॉंह है जहां पर अब हमार घर है वहां पर एद होनी थी तकरीबन नो बची काफी देर थी इसलिए हम आगे जी अपने पुराने गहूंः चाह कहीं जाहीं चाही जाहिए बाड़ा हुए और भारके पैदा हुआ बड़ा हुआ अ और फिर हमें अगले अलाके में जाना पड़ा तो अभी हम वापस घर आगे हैं और यहां पर देते हैं बच्चों को इदी क्योंकि इदी लेने वाले बच्चे सिर्फ यहीं पर ही हैं। आजकल बारशे हो रही हैं वक्वा वक्वा के साथ और मैं मिलवाता हूँ आपको अपने बक्रे के साथ और मुझे टाइम ही नहीं मिला जो हमने कुर्बानी के लिए बक्रा लिया है वह दिखाने का असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम तो से गर रहे हैं यह है जी माशाला हमारा बक्रा जो कि हम ने दर गौं से ही लिया है मंडी से हम लेते हो थो हमें काफी ज़्यादा महिंगा पड़ता लेकिन अलहमदुलिल्ला यह हमें ठीक मिलिया है यहां से हमारे यहां वक्राइच से बारेश हो रही है रात को भी काफी ज़्यादा बारेश हो रही है इसलिए हर चीज गिली गिली लग रही है और फसले में जो है वो काफी ज़्यादा सरसब्स लग रही है सामने हमारे जो कदो की फसल है वो माशाला काफी अच्छी होती जा रही है लेकन अभी बारश की वज़े से काफी ज़्यादा उसमें पानी है हम जा नहीं सकते और कुछ लोग मेरे शेरू के बारे में पोच रहे थे और मैं आपको बताना भोलिया था कि शेरू अब हमें नहीं डा 10-15 दिन पहले वो माजी ने मेरे सदके में दे दिया शेरू को और मुझे जिस दिन माजी ने दिया उसे अगले दिन पता चला कि शेरू जो है ना वो मेरे सदके में चला गिया है तो मुझे दुख हुआ और माजी कहती मैंने का माजी छोटा सा था जब मैंने उसे जो है ना पालना शुरू किया था तो माजी कहती कि सबसे कीमती चीज़ ही सदके में जाती है तो शेरू ने सामने हमारा खिचन है साथ में एक रूम और यह है हमारा स्टोर रूम आज आपको स्टोर रूम भी दिखा दो अपना क्योंकि आज काम है यहां पर और हमारा इसतरी स्टैंड वह भी इधर ही बढ़े स्टोर रूम में उभी हमको करने हैं जि यह पड़े इस तरी काफी प्राणी है बचारी फिर भी सबसे पहले इनका यह चीज खराब होती होती है मैं फाइव कुलास से अपने कपड़े खुद ही इस्तरी करता हूँ और जब आप ही थी घर में तब भी मैं खुद ही करता था और अब तो फिर करने पड़ते हैं नहीं इस इतने ज़्यादा अच्छे प्रेस करने नहीं आते मुझे कपड़े लेकर करता मैं खुद ही हूँ माशालला हमारी समय जो है वह हो गई है जी तैयार और साथ-साथ तैयारी भी चल रही है और साथ-साथ खाना भी चल रहा है क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत ही कम है इसलिए खाना पहले तैयारी बाद में मज़ेदार समय देशी घी में बनी हुई है और मज़ा करवा रही है तो कपड़े प्रेस कर लिए हमने और शोज भी उठा लिए अभी जा रहे हैं चेंज करने के लिए होगे त्यार नए अभी कब होने अभी तक त्यार नहीं होएं लड़के और हमारा शूज हमारे कपड़े खुद इस त्रीक में शूज कैसे फरारी इतना बड़ा ब्रैंड है बैसे किसी ने कॉपी ही किये यह रहा शूज हमारा पैन के देखिंगे कैसा लग रहा है फरारी जाएगी यहां पर चीजें सेव करने का अच्छी जग है मंजी अधेर टपा चटो ना माजी देखिए और ना इंसल्ट हो बंदे की तैयारी में हमारी बाकी चीजें कम्प्लीट होगी थी और एक यह चीज रहती थी है क्या चीज को करते हैं ऑन बॉक्स बस हेक जें करने करने पंदन होना खुल देने पर की करिए यहां से खुल दें इसको ऐसे यह रही मेरी वाच और यह चल भी नहीं रही अच्छा यह बंद की हुए होगी इसका टाइम अगे अब बारे सेट करते हैं और निकल दी नहीं कि यह टॉमी है टॉमी टॉमी को देखके मुझे टॉम एंड जेरी याद आगे वाच हमने वैसे कि यहां से निकाल लिए लेका है अब बेहनते वक्त हम शुक में कर सेकते हैं तो यहां के हमें वजरूर पढ़ी है अत्वी की कैसे लगी है अब हम निकलते हैं कहां जाने जागे बताते हैं ना हम समय वगयर खाकर जा रहे हैं जी आप नमाज से एद पढ़ने के लिए और बाबा जी भी रेड़ी हो गया असलाम एकम बाबा जी एद मुबारक सबसे पहले एद जी है वो बाबा जी से मिल रहे हैं अज़ें पढ़ी काई नहीं बाबा जी मेरे वीवर्ज नो भी एद मुबारक आख दियो और रैडी हो लिया हमने अभी हम निकटे हैं इदर जाना है हमने इदर जाना है इड की नमाज परने के लिए वह सिर आगे हैं तो अल्हम्दलिल्ह नमाज एद की नमाज हमने अदा करें आज एद का दिन है और आज मोसम माशालला बहुत ही प्यारा बना हुआ है इतनी ज्यादा गर्मी आज नहीं है वैसे पहले यह होता था कि जब बादर होते तो हबस होती थी आज वह भी नहीं है और अभी हम जो है वह अपने पुराने गहर की तरफ जा रहे हैं इसी एरिया मे मैंने आपको इंदे आज मीजी में काफी दिन हो गए था मिद्राइब निकिते अबत्स की मोज मस्ती जाए ते है इद मुआ रहे है आगा है बस चल दे हैं इद मे तो हम अपने घर पहुंच रहे हैं और मिलते हैं सभी से एद और बच्चों को देती है एदी क्योंकि एदी मांगने वाले सारे बच्चे यहीं पर रहते हैं अबदलमनान अबदलमनान ने भी इद के कपड़े पहन लिए और हंसर है बाइक पर जूले लेने के लिए निकले अपने बावा के साथ अबदलमनान किदर जा रहे हैं चले हो या फिर मिल दे तो हम जा रही हैं जी अपने घर काफी दिनों बाद बच्चे सभी जो हैं वो बाहर गया हुए होंगे घूमने फिरने के लिए क्योंकि मुझे यहां पर कोई बच्चा नहीं मिला और इमान यहां पर थी इमान अपने नान के पिंड़ गई हुई है आज देखें इदी लेने वाला कोई बच्चा ने मिल रहा हमें इस साइड़ पर काफी ज़ाधा गरीन रही है और सामने जो है वो छोटा सा तालाब सा है जो भी हमारे बारिश का पानी होता है वो उसमें जागे गिरता है तो इमान के साइकल हमें एक बच्चा मिल गया है इदी लेने वाला ये है जी आपकी इदी आपकी 100 रुपीज है बस चलते हैं मैं का इद मेले अब ये तो उमीद करता हूँ आपको आज का विलोग पसंद आया होगा अगर विलोग पसंद आया हो तो लाइक इन शेर कर दे हो चैनल को सबस्क्राइब करने न भूरिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट विलोग में तब तक अपना बहुत से ख्यार रखिएगा दौाओं में याद र झाल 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 झाल